नमस्कार प्रिय दर्शकों कर्म के फल का महत्व क्या है कर्मों का फल भोगना ही पड़ता है गीता के अनुसार कर्म का फल कैसे मिलता है आज के इस वीडियो में हम कर्मों का फल अवश्य ही भुगतना पड़ता है क्योंकि इनसान ही अच्छे और गुरे कर्म करता है, पशुतों नहीं करते तो वीडियो सुरू करने से पहले सच्चे दिल से कमेंट में जैश्री कृष्ण जरूर लिखें इसलिए हम अपने कर्मों का फल अवश्य भुगतना पड़ेगा, चाहे देर हो या सवेर कर्म सिर्फ हमें भुगतने ही पड़ेंगे इसलिए कर्म करने से पहले एक बार अवश्य सोचें क्या मैं यह सही कर रहा हूँ अगर कर्म करने से पहले अच्छे से सोच ले तो शायद हम बुरा कर्म करने से बच सकते हैं अगर आपने अपने आपको बचा लिया तो सजा से भी बचा लिया आपने बुरा कर्म कर लिया तो एक न एक दिन भगवान अवश्य सजा देगे इस जन्व में नहीं तो अगले जन्व में ही कर्मों का फल भोगना पड़ता है श्री कृष्ण जी ने भी गीता में कर्मों को ही सबसे उत्तम बताया है क्योंकि कर्म हो हमारे भाग्य का निर्मान करते हैं अगर हम अच्छे कर्म करेंगे तो हमारे साथ अच्छा होगा अगर हम बुरे कर्म करेंगे तो हमारे साथ बुरा ही होगा भगवान की न्याय विवस्था बहुत ही ज्यादा सुद्रिड है कर्म का फल अच्छे कार्य करने वाले को अच्छा और बुरे कर्म करने वाले को बुरा फल अवश्य ही भोगना पड़ेगा भगवान के घर देर भले ही हो जाएं मगर अंधेर हो ही नहीं सकता जिसको आप देर समझते हैं वह देर भी नहीं है प्रभु ने प्रत्येक कर्म के फलीत होने का समय पहले से ही निर्धारित कर रखा है समय से पहले या पीछे फल की प्राप्ती नहीं होगी है प्रभु की प्रत्येक रचना प्रत्येक नियम इतना ज्यादा गहरा है कि हर एक प्राणी उसको समझ या जान नहीं सकता आज जो कर्म हम कर रहे हैं, परिपक्व होकर उनसे ही हमारे भाग्य की रचना होती है हमारे भाग्य के निर्माता हम खुद ही है और प्रत्येक मनुष्य को उसके भाग्य के अनुसार उसे फल या कुफल अवश्य भोगना पड़ेगा ही इस समय हम जो दुख भुगत रहे हैं, यह हमारे ही पिछले जन्मों का या इसी जन्म के हमारे किये गए पुनियों या बुरे कर्मों का पापों का फल है प्रभु को दोश नहीं देना चाहिए भगवान का एक विधान यह है कि हमारे कर्म, विचार और भावना को अनुसार ही हमें सुख या दुख की प्राप्ती होगी और वह सुख या दुख हमें खुद को ही भोगना पड़ेगा मनुष्य के कब किये हुए पाप का फल कब मिलेगा, इसका कुछ पता नहीं भगवान का विधान विचित्र है जब तक पुराने पुन्य प्रबल रहते हैं, उग्र पाप का फल भी तक्काल नहीं मिलता जब पुराने पुन्य खत्म होते हैं तब पाप की बारी आती है पाप का भोगना पढ़ता ही पढ़ता है इस जन्द में भोगना पढ़े या जन्मातंतर में इस लोप में जो दंड भोग लिया जाता है उसके थोड़े में ही शुद्धी हो जाती है नहीं तो परलोक में बड़ा भयंकर दंड भोगना पड़ता है मगर सत्सम दंड को कम करा सकता है या फिर कुछ प्रसाद के रूप में भी दे सकता है अपने दुखों को हसन हसन जेलो या रोकर जेलो यह हमारे कर्मों का फल तो हमें अवश्य अवश्य ही पड़ेगा फिर रोकर क्यो जेले रोने से कश्ट दुगना हो जाता है और हनस्ते हनस्ते रहने से आधा हो जाता है जिस दिन पाप कर्म हो जाएं तो अगले दिन उपवास रखो यह एक उत्तम यह कर्मभूमी है कर्म तो करना पड़ेगा कर्म नहीं करोगे तो पाप चड़ेगा जैसा कार्य कर्म होगा वैसा ही फल भी भोगना पड़ेगा फिर दुशकर्म क्यों करे? प्रत्य कर्म प्रभू को याद करके करेंगे तभी अच्छे फल ही भोगेगे धन, दौलत, सुयश, खुशिया, सफलताए सुखी परिवार रोना हमारे कर्मों का फल है और पीडा, दुख, बिमारियों, आफत, दुखी परिवार, रोना हमारे ही बुरे कर्मों का फल है भूतकाल में हमने जो किया था उसका फल हमें अब मिल रहा है भूतकाल में हम जो भोग चुके है या हो सकता है इस जन्ज में भोगेगे श्रीकृष्ण ने समझाया कि भीश्म पितामह सुख दुख से जै पराजय से परे है वो जानते हैं कि जो होने वाला था यही हुआ भीश्ण ने श्रीकृष्ण से कहा भगवान मैंने ध्यान करके अपने 73 वे जन्म तक देखा मैंने तो कोई कुकर्म नहीं किया फिर मुझे बाणों की शया पर क्यों सोना पड़ा तब श्रीकृष्ण मुस्कुराकर बोले कि सन्यम मूर्ती भीश्ण 75 वे जन्म के पहले 74 वे जन्म तक जब आपको पता चलता कि जब आप किशोर थे तब वन में घूमने गए वहां पत्ते पर बैठी टिड़ी के शरीर में आपने कांटा चुभोया था उस कर्म का फल घूमते घूमते अब मिल रहा है कर्म का फल 6 साल में दुगुना 12 साल में 4 गुना 18 साल में 8 गुना 24 साल में 16 गुना इस प्रकार मिलता है इसलिए जब आप करता होकर कर्म कर रही हैं तो सोचे ले कि इसका क्या फल होगा धृत्राष्ट्र ने भी श्री कृष्ण से अपने कर्मों का हिसाब किताब पूछा मैंने ऐसा क्या कर्म किया कि मुझे अपने ही बेटे की मृत्यू का शोक्त मिला मैंने अपने सौ जन्मों तक पीछे देखा है कृष्ण लेकिन ऐसा कोई कर्म मैंने नहीं किया श्री कृष्ण ने अपने योग बल से धृत्राष्ट ने देखा कि ये एक राजा थे और वो स्वादिष्ट व्यंजनों में खोए रहते थे बिना विचार कि ये जो सामने आजाता खा लेते इनाम भी दिया एक दिन रसुये ने हसं के सौ बच्चों का मास बना कर एक-एक कर के राजा को खिला दिया श्री कृष्ण ने कहा धितराष्ट जी आप स्वाद में अन्धे हो गए तभी आप इस जन्म में अन्धे बने तुम्हारे पुणियों के प्रभाव से 100 जन्म तक तो तुम्हें फल नहीं मिला लेकिन इस जन्म में हंस के 100 बच्चों को खाने का फल तुम्हें मिल गया तभी तुम्हारे 100 फुत्र मारे गए सोचो साथ में क्या लाएं और क्या ले कर जाएगे मनुष्य को ऐसी कमाई इकठी करनी चाहिए जो इस संसार में भी काम आए और मृत्यू के बाद उसे हम साथ में भी ले जा सके और हमारे ही काम और अगले जन्ज में भी हमारे ही काम आ सके सभी जानते हैं कि हम खाली हाथ, नंगे, इस संसार में आए और खाली हाथ ही जाना पड़ेगा मृत्यू के समय यह धन, दौलत, जमीन, मकान, व्यापार, नौकरी, नाम, शोहरत, प्रिष्टेदार, भाई, बेहन, माबाप, सभी बच्चे किसी को भी साथ नहीं ले जा सकते चाहे राजा समराठ हो या कोई भिखारी हो इसलिए इतना मोह इतना ज्यादा लगाव इनसे क्यों रखें साथ में हमारे जाएगे सिर्फ हमारे अपने किये हुए अच्छे या बुरे कर्व कीर्ती या अपकीर्ती, दान, धर्म, परोपकार, दुखियों की सेवा उन्य जो भी हम इस जन्म में करेगे यहा अवश्य साथ जाएगा और हमारे ही काम आएगा हमें प्रत्य एक दिन जब भी हमारा मन शांत हो आखे बंद करके दो-चार मिनट यह सोचना अवश्य चाहिए कि हम इतनी बड़ी अशांती को क्यों अपने साथ क्यों बांधे हुए है यह भाग दोड, तनाव, ताना बाना मकडी के जैसा जाला बुनकर खुद उसमें उलजे हुए क्यों है और किसके लिए जो हमें बुरा लगता है यह दूसरे को कभी मत दो जैसे की कड़वी बात, गाली, गुस्सा, बेजजती, असम्मान, अपमान, गला, सडाया, खोट वाला खाने का पीने का सामा जो चीजे हमें अच्छी लगती है वह दूसरों को जरूरत मंद को बिना मांगे भी दो जैसे की आम, लक्ष्मी, मिठी बातें, सद्व्यवार, सम्मान, खाने पीने के अच्छे, अच्छे बढ़िया सामान, दोनों हाथों से बाटो, लूटा दो परोबकार करो, दान धर्म करो, संतों ने कहा भी है, जो कुछ तुम समेटते हो, यह तो सपना है, जो लुटा रहे हो, लोकेवल अपना है इसलिए जितना लुटाओगे, वो ही तुम्हारे साथ जाएगा तुम्हारे काम आएगा सिर्फ तुम्हारे ही याद रखो, कि संसार की किसी भी वस्तु से मनुष्य का स्थाई संबंध नहीं है यह शरीर, मकान, रुपए, पैसे, जमीन, जायदाद, स्त्री, उत्र परिवार, बांधय, मित्र, दोस्त, कोई भी साथ रहने वाला नहीं है एक दिन इन सब वस्तुओं को ज्योंका त्यों छोड़ कर यहां से चल देना है जब जाएगे तब साथ में कुछ भी ले नहीं जाएगे, सिर्फ भगवान साथ छुटने वाला नहीं है साथ में एक छोटा सा तिल भी नहीं ले जा सकते, आप कितने भी उपाय कर लो सारे उपाय यहीं धरे रह जाएगे सिर्फ भगवान, नारायन, प्रभो की भक्ती, दुखियों की सेवा, दान, पुन्य साथ में अवश्य जाएगा साथ में जो जाएगा, वही तो अपना हुआ साथ में जो नहीं ले सकते वे सब पराया हुआ जीते जी उन पर आए वस्तुए से मोह क्यों रखें आप गंभीर्ता को जाकर विचार करें, साथ में एक तिल भी नहीं ले जाने पाएगे, तो फिर अशान्ती, हाई, छीना जप्ती, क्यों? किसके लिए? भगवान का हुक्म है, हर कार्य प्रभु के निमित समझ कर, फल प्रभु पर छोड़ दो, वो कभी बुरा करेंगे ही नहीं तो सोचो फिर दुख क्यों करें? दुख सुख भी एक सोच के कारण ही तो है दुख को भी सुख मानो, प्रभु सुख ही सुख कर देंगे यदि मोक्ष की इच्छा है, तो विश्यों विश्य के समान दूर से ही त्याग दे और संतोश दया, सरलता अमरित के समान मित्य आदर पूर्वक सेवन करे कर्मों का फल भोगना पड़ेगा यदि हमने सही जीवन का उद्देश्य नहीं चुना, तो निष्चे ही हमें कर्मों का हिसाब किताब करना होगा जब यह शरीर छोडेंगे, तब कैसा अनुभव होगा यदि हम साधना करें, तो कर्मों का हिसाब किताब कुछ कम हो सकता है वैसे कहा जाए तो यह कल्युग है आज करेंगे कल पाएंगे इस जीवन में हिसाब किताब बहुत कुछ होता है लेकिन कुछ ऐसे कर्म ही होते हैं कि आने वाले जन्मों में भी हमें उसका हिसाब किताब चुकाना पड़ता है इसलिए मनुष्य जीवन यह बहुत ही अन्मोल स्रिष्टी योनियों में है इस शरीर से हम उस आत्मा का काम कर सकते हैं परमात्मा का मिलाप हो सकता है स्वार्थ और परमार्थ के दो काम होते हैं शरीर के लिए जो भी काम है, वह भी स्वार्थ और आत्मा के लिए किया गया कार्य पर्मार्थ है. सुमिरन्द जरूर करो. सुबह का शाम, शाम का सुबह। और आज का कल पर मत्तालो. जब समय मिले तभी कर लो. कोई भी काम करो, आधा मिनट एक मिनट आख बंद करो और नाम रूप को याद कर लो, इससे ठीक रहता है और ध्यान भी उपर की तरफ बना रहता है परमार्थ में स्वभाव का बदलना बहुत जरूरी है स्वभाव कोई आज का नहीं है, यह युगों-युगों का पड़ा हुआ है और गुरु की कृपा से ही यह बदला जा सकता है मनुष्य जीवन का उद्देश्य क्या है? साधना करने वाले व्यक्ति जोर शोर के साथ साधना करें अंतर ध्यान होकर साधना करें, ताकि तुम्हें और लोग न देख सकें स्थ्री और पुरुष अपना उस विशुध ताकत को जमा कर लें, जो उनके अंदर छिपी हुई है उसको जगा लें और जगाने के बाद में, यदि एक भक्त हो जाएगा, तो सारी दुनिया को रोशन कर जाएगा महान आत्मा एक हुआ करती है आत्मा की उस विशुध प्रकाश में जाना है तो हमारे सार सत्संगी सब उसी रास्ते पर लगे रहें एक सूत्र में और एक मार्ग में बंधे रहें और भविश में जो भी आपका धर्म है उसको शरीर के अंतिन स्वांस तक खतम करना चाहिए ताकि दोबारा तुमको यह जन्म न मिले ताकि दोबारा कश्ट की योनियों में इस फित्रत में न आना पड़े यहां हमारा लक्षय है जिस समय पर तुम्हारी मौत की अवस्था आएगी उस समय पर तुम पहले पहुँच जा वहां तुम पहले देख लो वहां पहले तुम बसो चल दो वह स्थान तुम्हारा पहले आगे जाने का मुकरर हो जाए और जब तुम शरीर छोड़ने लगो तो देखो, मैं यह तो पहले से ही, तैयार बैठा हूँ, यह तो मैंने पहले से सोच रखा है, ना हमारे मोह है, ना आशक्ती है, ना हमारे ध्यान है, ना धारना है, ना लगाव है, जरा सोच लो, एक गुरु ने साथ लेकर के लगाम करके यह काम किया, और अब हम लोग बेलगाम हो गए हैं, जब कृष्ण भगवान का कहना लोग नहीं माने, और जात वालों ने कहा, कि भाई, हम जा रही हैं, उनहीं से दरवार वाले फिर बेलगाम हो गए, उसका परिणाम सर्वविदित है, तो अगर हम लोग उन गुरु महान आत्माओं को साथ लेकर के काम करें, तो सफलता अवश्य होगी, नहीं तो बिना लगाव के चाहें मनुष्य रहे परंतु समाज बरबाद हो जाएगा, इसलिए गुरु को साथ लेकर के, जो भी काम किया जाये तो कोई भी उसका मुकाबला नहीं कर सकता, तो हम सब भा भूल चुके हैं, इसलिए गुरु आकरके इस चीज को बताते हैं और प्रचार करते हैं कि परमात्मा को पाना का तुम्हारा धेथा, संसार का कुछ दिन बाद तुमको छोड़ देना होगा, गुरु कितने दयालू होते हैं, तुम्हारी आत्मा को जगाते हैं, तुम्हें अधोगती के रास्ते से बचाकर तुम्हारे कर्म को समाप्त करना चाहते हैं जब तक कि तुम्हारा यह शरीर है। आदे क्रिया कर्म जो वह बताते हैं उसका पालन करो ताकि तुम परमात्मा के धाम में पहुँच जाओ और हमेशा के लिए सुखी हो जाओ। इस वक्त जो कर लिया जाए वह ठीक है। बाद में न जाने क्या होगा। बाद में मैं बताता हूँ कि बाद में उन भैंसों बैलों और उन गधों जैसी हालत होगी कि और बिना तौल के वजन लाद दिया जाएगा। और जब गिरोगे तो जमीन के उपर तो फिर उठ नहीं सकते हो। यहाँ हालत उस समय होगी। तो दर्शकों अभी चेतन का वक्त है हमारा सब का। भूल में किसी को मत डालो। किसी के गुमराह मत पड़ो। यह भूल है तुम्हारी की गुमराही में हम दूसरों को कर रहे हैं। अगर अज्यान में कर्म करते हो तो कर्मों के फल को भोगना पड़ेगा। अगर किसी अध्यात्म शक्ती को साथ ले लोगे तो गलती न हो पाएगी वह रोकने वाली वह लगाम लगाने वाली वह गुरु अगर पास में रहेगा तो आप गलत रास्ते पर नहीं जा सकते हो। कर्मों का फल वग उनकी सजा हमें इस शरीर छोड़ने के बाद भी भोगनी पड़ती है। जीवन रहते भी उसका हिसाब किताब बहुत कुछ करना होता है। कल्युग को कर्मश्रिष्ट युग माना जाता है। इस युग में सिर्फ कर्म का ही फल मिलता है। पूजा भक्ती गुरू के आश्रम में जाकर सेवा, यह सब आपको सही कर्म करने के लिए प्रेरित करता हैं। यह अपने आप में धर्मनुसार कर्म नहीं है। धर्मनुसार कर्म वो है, जो की व्यक्ति अपनी उन्नती के लिए अपने परिवार तथा अपने पूरे परिवार तथा जिस समाज, महले या सोसाइटी में वो रह रहा है, उसकी उन्नती के लिए पूरी निष्ठाव इमानदारी से करता है। ऐसा करते हुए वो समाज में प्रक्ती भी कर सकता है, घन अर्जित भी कर सकता है। यहां यह स्पश्टी करण आवश्चक है कि निष्ठाव इमानदारी से कार्यरत रहने का यह भी आवश्चक मापदंड है। कि वह व्यक्ति समस्त नकरात्मक सामाजिक बिंदूओं का भौतिक स्थर पर विरोध करेगा। जैसे कि भ्रष्टाचार, कमजोर वर्ग तथास्त्रियों पर अत्याचार, पर्यावरन को दूशिक करना या नश्ट करना। एक और उधारन लेते हैं, एक हजार बर्ष की गुलामी की लंबी अवधी में। ऐसे अनेक अफसर आये, जब यदी समस्तराज मिलकर विदेशी हमलावरों का मुकाबला करते तो भारत का इतिहास कुछ और होता। यह भी सही है कि समस्तराजा वीरता पूर्वक लड़े, लेकिन लड़े अलग-अलग। और इतिहास आपको बताता है कि कितना व्यापक बिनाश था। यह किसी भी मानक से सही कर्म या धार्मिक कर्म नहीं कहला सकता। आप सब को फिर से आश्वस्त कर देना चाहता हूं कि कल्युग मानव के लिए सबसे श्रेष्ट युग है। कल्युग सबसे श्रेष्ट युग मनुष्य के रहने के लिए अब हम मापदंडों के आधार पर हम कल्युग की चर्चा करेंगे जो आगे बताया गया है। पहले वेदांत जोतिश से देखते हैं, एक महायुग या कल्प जो भी आप कहना पसंद करें उसके बारा भाग होते हैं। पहले चार भाग सत्ययुग, इसके बाद के तीन भाग त्रेता युग, बाद में दो भाग द्वापर युग, फिर एक भाग कल्युग और बाद में दो भाग संधीकार. संधीकल दो महायुग के बीच का वो भाग है, जब पृत्वी का स्वाभाविक पोशन होता है. पहला भाग या भाव जन्म दर्शाता है, सही भी है एक नए महायुक कल्प का जन्म होता है जिसमें सदियों से भटक रहे मनुश्य या यह कहिये कि पिछले महायुक के बचे हुए मनुश्य जिन्हें हम मनु के नाम से जानते हैं उसके साथ यह संकर्प ले पाते हैं कि अब समुंदर के उपर ना रहकर प्रित्वी पर रहा जा सकता है दूसरा भाव कुटुम का है अब जब दुबारा प्रित्वी ही घर हो गई तो लोगों ने साथ मिलकर बस्तियां बनानी शुरू कर दी तीसरा भाव छोटे भाई और बहेन का है जंगल में नई मनुष्य की प्रजाती अब पनप रही थी जिनके पूछ थी और जिन्हें हम वानर भी कहते हैं चौथा भाव घर और ग्रे सुख का है अब अनेक बस्तियां मिलकर कबीला या राज्य कहलानी लगे तो यह है सत्ययुक की परिकल्पना जिसमें अधिकाश समय राक्षसों का राज्य रहा और राक्षस उन मनुष्यों को कहते हैं जो मनुष्य का मास खाते हैं पंचम भाग संतान का है पहली बार विश्नु अवतार परशुराम ने संगठित धंसे कमजोर वर्क तथा स्त्रियों के विरुद्ध जो अत्याचार हो रहे थे उसके लिए सशक्त अभियान चलाएं छठा भाव शत्रु विरोग का है इसी समय श्री राम ने मानव शत्रु रावन को परास्त कराया तथा वानरों के विरुद्ध भेद भाव था उसे समाप्त करा दिया तथा धर्म के नाम पर स्त्रियों पर जो अत्याचार हो रहे थे उस पर अंकुष लगाया अगनी परीक्षा को अधर्म घोशित कर दिया सप्तम भाव समाज का है राम राज्य की स्थापना हुई त्रेटा युग में अधिकान्ष समय दुराचार था हां राम राज्य तो हर मनुष्य का सपना है अश्टम भाव जीवन दर्शाता है जीवन एक रहस्य है जिसे कोई आज तक समच नहीं पाया द्वापर युग का शुरू का इतिहास भी रहस्य बना हुआ है नवन जो धर्म का भाव है उसमें धर्म संबंधित स्तिथी इतनी बिगड़ गई कि महाभारत युद्ध और उसके बाद घोर विनाश हुआ द्वापर युग और सत्य युग दोनों ही अत्यन्थी मनुष्य के लिए नकारात्मक युग रहे है दशम धाव कर्म का है कर्म मनुष्य के नियंत्रण में है इसलिए कल्युग में यदि आप उचित कर्म करें तो सुख और उनत्ती निश्चित है सिर्फ समस्या यह है कि दशम से जो नवास्थान है वो शत्रुस्थान है और नवंभाव धर्म का है, धर्म गूरु का भी है अथाथ आपको जो भी गूरु मिलेगा, समभावना यह है कि वो आपको भटकाएगा इसके समाधान समाज को खोजना अवाशक है निसंदे कल्युग वेदान्त जोतिश के अनुसार श्रिष्ट युग है अब किस युग में कितने अवतार हुए हैं ये संभावित हैं उससे युगों का आतलन करते हैं ध्यान रहे अवतार जब आते हैं, जब धर्म का नाश होता है सत्युग में चार, त्रेता युग में दो, द्वापर में तीन, तथा कल्युग में एक स्थितीस पश्ट है, धर्म का कम नाश कल्युग में ही संभव है हर संभावित चर्चा करके, तथा हर मापदंड पर आकलन करने के पश्च्यात यह निसंकोच कहा जा सकता है, कि कल्युग ही श्रिष्ट युग है सबको समय से मिलता है कर्मों का फल एक बार देवर्शी नारत वैकुंठ धाम गए प्रणाम निवेदित करने के बाद, नारत जी ने श्रीहरी से कहा प्रभू प्रित्वी पर अब आपका प्रभाव कम होता जा रहा है धर्म पर चलने वालों को कोई अच्छा फल नहीं मिल रहा जो पाप कर रही है, उनका भला हो रहा है तब श्रीहरी ने कहा, ऐसा नहीं है देवर्शी जो भी हो रहा है सब नेती के माध्यम से हो रहा है नारत बोले, मैं तो देखकर आ रहा हूं पापियों को अच्छा फल मिल रहा है और भला करने वाले धर्म के रास्ते पर चलने वाले लोगों को बुरा फल मिल रहा है भगवान ने कहा, कोई ऐसी घटना बताओ नारत ने कहा, अभी मैं एक जंगल से आ रहा हूं वहाँ एक गाय दलदल में फंसी हुई थी कोई उसे बचाने वाला नहीं था तभी एक चोर उधर से गुजरा गाय को फंसा हुआ देखकर भी वह नहीं रुका वह उस पर पैर रखकर दलदल लामकर निकल गया आगे जाकर चोर को सोने की महरों से भरी एक थैली मिली थोड़ी देर बाद वहां से एक व्रिद्ध साधु गुजरा उसने उस गाय को बचाने की पूरी कोशिश की पूरे शरीर का जोर लगा कर उसने उस गाय को बचा लिया लेकिन मैंने देखा कि गाय को दलदल से निकालने के बाद वह साधु आगे बढ़ा तो कुछ ही दूर चलने पर उसके पैर में कील चुब गई प्रभु बताईए यह कौन सा न्याय है नारद जी की बात सुन लेने के बाद प्रभु बोले तुमने जितना देखा उसी आधार पर नतीजा निकाल लिया सक्चाई यह है कि जो चोर गाय पर पैर रख कर भाग गया था उसे तो उस दिन खजाना मिलना था लेकिन अपने गुरे कारियों के चलते वह केवल कुछ मुहरे पासका जिस साधुने गाय को बचाया उसे उस दिन सूली पर चढ़ाया जाना था लेकिन अपने अच्छे कर्मों की बदौलत वह सूली पर चढ़ने से बच गया उसे सिर्फ कील चुगने का ही कष्ट सहना पड़ा कर्मों का फल खुद भोगना पड़ता हर व्यक्ति द्वारा किये हुए कर्मों का फल स्वय भोगना पड़ता है इसलिए कर्म करने से पहले दस बार सोचो और उसके बाद ही कर्म करो भगवान ने किस तरह पहले पूतना को मारा और उसके बाद शक्तासुर और त्रिनावर्थ का उध्धार किया हर व्यक्ति द्वारा किये हुए कर्मों का फल स्वय भोगना पड़ता है इसलिए कर्म करने से साब्धान रहो फल तो कर्म के अनुसार ही मिलेगा प्रकृति के नियम में यह बात शामिल है और हर व्यक्ति के जीवन में ऐसा मौका कई बार आता है कि यह तथ्यस्वय ही सिद्ध हो जाते हैं जो और जैसा कर्म हम कर रहे हैं उसका कई गुना हमें वापस उसी जन्म में मिल जाता है इसलिए कर्म अच्छा या बुरा करना है या हमारे विवेक पर है भगवान का सच्चा भक्त वही है जो हर परिस्थित में प्रसंद बना रहे और अपने इश्ट का ध्यान करता रहे क्योंकि उसका सच्चा इश्ट प्रेम न सिर्फ उसके संकल्प को अडिग रखेगा बलकि उसका भगवान भी अपने भक्त के प्रेम को देखकर उसे लगातार दुख के पहाडों तले दबाकर नहीं रखेगा इसलिए भक्त और भगवान के बीच का प्रेम ही मनुष्य को हर परिस्थितियों का सामना करने की शक्ती और सही पत पर चलने की राह दिखाता है एक साधु एक गाउ में हर रोज भिक्षा मांगने जाता था जिस घर में भी जाता कोई आटा, डाल या चावल कुछ भी दे देता और वह अपना इस तरह पेट भर लेता था उसी गाउ में एक ग्यक्ती उसको हर रोज भिक्षा मांगने पर गोबर डाल देता था और यह कहकर डांट देता कि भगवान ने हाथ पैर दे रखे हैं, कुछ काम करके खाले वह साधु चुपचाप गोबर लेकर आ जाता और एक तरफ धेर लगा देता ऐसे करते करते उस गोबर बहुत बड़ा धेर बन गया साधु भी हर रोज भिक्षा मांगने जाता, वह आदमी हर रोज ही उसको गोबर डाल देता था और गाउं के लोग खाना देते थे ऐसे करते करते दोनों का समय बीट गया और जब दोनों अपनी जीवन यात्रा पुरी करके भगवान के घर पहुँचे तो गोबर डालने वाले इंसान को खाने में भगवान के घर गोबर मिला तो उसने कहा भगवान से कहा है प्रभू मैं गोबर कैसे खा सकता हूँ भगवान ने कहा कि जब साधु तेरे घर भिक्षा मांगने जाता था, जिसका कोई और भिक्षा मांगने के सिवाई कोई चारा नहीं था, तो आप उसको भिक्षा में गोबर देते थे, वही गोबर का धेर अब इतना बड़ा हो गया कि आपके खाने के हिस्से में अब गोबर भी आएगा, तो उस वेक्ती ने भगवान के पैर पकड़ लिये और कहने लगा, भगवान मैं गोबर नहीं खा सकता, कृप्या इस समस्या का कोई समाधान बताओ, भगवान ने कहा कर्मों का फल अवश्य ही भोगना पड़ता है, अब वो इनसान प्रभु के आगे रोए और गिड़ गिड़ाए, कृप्या करके इस समस्या कोई समाधान हो तो बताओ, भगवान बोले इस सारे गोबर को आप हर रोज एक कपडे में डाल कर पानी के साथ धोते रहो, इस प्रकार आपके कर्म कट जाएगे, ऐसे करते करते उसको गोबर को धोने में कम से कम एक साल लग और सबसे लास्ट में गोबर का जो आखिरी अशंग भुस और घास के कुछ हिस्सा कपडे के उपर रह गया, तो भगवान बोले अब आपको ये हिस्सा तो खाना ही पड़ेगा, वह इनसान फिर रोये और कहे कि इसको कैसे खाओ, प्रभु ने कहा किसी के बुरे कर्मों को म कम कर सकता हूँ, पर बिलकुल खत्म नहीं हो सकता है, इसलिए आपको यह तो खाना ही पड़ेगा, भगवान ने उसे समझाया कि आप गोबर खाने से बच गए, अगर आप उसको ना धोते तो वह सारा गोबर आपको खाना पड़ता, दर्शको कर्म फल का महत्व देखो, इ उसको उगने में और बड़े होने में समय लगता है, और फिर कहीं साल, दो साल बाद बड़ा होता है, फिर उस पर फल लगते हैं, क्योंकि किसी भी कर्म का फल एक दिन में नहीं मिलता, चाहे वह अच्छा हो या बुरा, यह अब आपके उपर निर्भर करता है, कि आप कर्म कौन सा कर रहे हो फल मिलने में समय जरूर लगेगा पर मिलेगा जरूर यही समय और परमात्मा का नियम है कि हमारे द्वारा किये गए हर कर्म का सुख और दुख हमारे कर्मों के उपर ही निर्भर करता है हमें सुख और दुख अपने द्वारा किये गए कर्म का हिसाब किताब चुकता कर रहे हैं कर्मों का फल हमें अवश्य ही भुगतना ही पड़ेगा इसलिए जब हम किसी को दान देते हैं तो सोच समझ कर कर दे क्योंकि एक दिन हमें वह डबल होकर मिलेगा इसी प्रकार हर काम करते समय भी ध्यान रखे कि हम कौन सा काम सही कर रहे हैं कौन सा गलत हो रहा है इसलिए कभी भी भुल कर भी किसी की आत्मा न दुखाए जितना हो सके अपनी तरफ से अच्छा ही करें भगवत गीता हमें कया सिखाती है ज्यान का महत्व, हर समस्या का समाधान है गीता गीता हमें क्या सिखाती है? हिंदु धर्म में गीता को सबसे पवित्र और धार्मिक ग्रंथ माना जाता है क्योंकि गीता जीवन जीने का एक सार है गीता में हर समस्या का समाधान पाया जाता है ऐसे हमारे धर्म शास्त्रों में बताया गया है जीवन जीने के लिए अगर आप भी अपने जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या से परेशान है तो गीता को पढ़े और अपनी समस्या के लिए गीता को बार-बार पढ़कर आप अपनी समस्या को खुद सुल्जा सकते हैं जो हुआ वह अच्छा हुआ जो हो रहा है वह अच्छा हो रहा है जो होगा वह भी अच्छा ही होगा तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो तुम क्या लाए थे जो तुमने खो दिया तुमने क्या पैदा किया था जो नश्ट हो गया तुमने जो लिया यहीं से लिया तुमने जो दिया यहीं पर दिया जो आज तुम्हारा है कल किसी और का था परसों किसी और का हो जाएगा परिवर्तन संसार का नियम है जिसे तुम रित्यू समझते हो वही तो जीवन है न यह शरीर तुम्हारा है न तुम इस शरीर के हो यह अगनी, जल, वायू, पृत्वी और आकाश से बना है और इसी में मिल जाएगा परन्तु आत्मा स्थिर है तुम अपने आपको भगवान को अर्पित करो यही सबसे उत्तम सहारा है जो इसके सहारे को जानता है वह भय, चिंता और शोक से सरवदा मुक्त है गीता ज्यान का भक्ती का कर्तव्य का भाव का प्रेम का प्रभू से मिलने का एक ऐसा महासागर जिसकी गहराई का रहसियों का किसी को भी पूर्न ज्यान जान पाना अभी तक प्राप्त नहीं हुआ है नित्य नए नए भाय वन नया ज्यान पैदा होता है जितना गहरा इसमें गोता मारेगे उतना ही ज्यादा आनंद, शांती और ज्यान की प्राप्ती होगी गीता का केंद्रिय एक भाव यही है कि तुम निरंतर कर्म करते रहो परंतु उस कर्म में आसकत मत हो उसके अच्छे या बुरे फल को प्रभु नारायन को अरपन कर दो शुब और अशुबता तो प्रत्येक कर्म में दोनों छिपे हुए होते हैं, उनको देखने की चेश्टा मत करो किसी को भी मेरा है, मेरी है मत कहो, पूर्ण निश्चय को पूर्ण श्रधा से मानो गीता हारे हुए मनुष्य में हिम्मत पैदा करती है और सद्गुनों से भर देती है गीता को जितनी बार भी पढ़ोगे, सुनोगे, उसकी जितनी भी गहराई में हम जाएगे, हमें उतना ही ज्यादा आनंद, शांती और त्रिप्ती मिलेगी गीता जी का हर घर में प्रचार होना चाहिए प्रत्येक मनुष्य को रोम रोम में समस्थ जातियों, समस्थ धर्मों, समस्थ प्राणियों के लिए है गीता में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को समझाते हैं कि कर्म कभी मत छोड़ो, कर्म न करने से घोर पाप लगेगा, कर्म करते रहो मैं कृष्ण संपूर्ण जगत का मालिक हूँ, प्रभू हूँ, मुझे जगत से प्रेम है, मैं भी कर्म करता हूँ मुझे किसी भी कर्म से किसी भी प्रकार का लाभ नहीं, तो भी मैं कर्म करता हूँ यदि मैं एक शण के लिए भी कर्म करना बंद कर दूँ, तो यह संपूर्ण जगत ही नश्ट हो जाएगा भगवान श्री कृष्ण की इस बानी से यह सिद्ध हो जाता है, कि यह सब जो नियमित अनियमित जो भी हो रहा है, वह अपने पास स्वय नहीं हो रहा है, प्रकृती को स्वय भगवान चला रहे है भगवान श्री कृष्ण ने गीता में अर्जुन से कहा है, कि जो जो भक्त जिस जिस देवता रूप की श्रधा से पूजा करने की इच्छा करता है, उस उस देवता में ही मैं उस भक्त की श्रधा को स्थिर कर देता हूँ वह भक्त उस श्रद्धा से युक्त हुआ, उस देवता के पूजन की चेश्टा करता है और परमात्मा की निश्चित प्रक्रियानुसार उस देवता से वह निश्चंदेह इच्छित भोगों को प्राप्ट करता है क्योंकि इन सब में ही यानी भगवान श्री कृष्ण वास करता हूँ मेरे अनेक रंग, अनेक रूप और अनेक नाम है भक्त जो भी रंग, जो भी रूप, जो भी मूरत, जो भी नाम, जो भी मान, जो भी उसको अच्छा लगता है, उसी को भज सकता है श्री कृष्ण भारत के उन विशिष्ट योगियों में से थे, जिन्होंने देश को नैतिक, सामाजिक और आध्यात्मिक गृष्टी से उन्नक बनाने के लिए भर्सक प्रयत्न किये गीता जैसा ज्यान दिया, किन्तु खेद है, कि देश ने उनके उपदेश को जीवन में उतारा नहीं भगवान श्री कृष्ण का कहना है, कि निश्क्रिय होकर बैठे रहना सर्वता अधर्म है और अन्याय कर रहे अपने सगे बांधव को दंड देना धर्म है श्री कृष्ण ग्वारा गीता में दिये गए उपदेश केवल एक धर्म विशेश के लिए नहीं, बल्कि समस्त मानव जाती के उठ्थान के लिए है गीता में भगवान ने अपनी सारी कृपाएं उडेल दी है गीता कोई एक मजहब मत या पंथ का गरंथ नहीं यह मोक्ष प्राप्ति का गरंथ है गीता मानव जीवन को सार्थक बनाने वाली विद्याओं से परिकून गरंथ है मनुष्य की मांग है कि सदा सुखी रहू, लेकिन गल्ती यह होती है कि जो चीजे सदा रहेगी नहीं, उनमें वह सुख खोजने लगता है मानव देह को इश्वर की सुन्दर्तम कृती और अहेतु की कृपा मानू अन्य योनिया जहां अपने अपने कर्म भोगती हैं, वहां मनुष्य उस कलाकार की कला का ऐसा अध्भुत नमुना है कि उसका मार्गदर्शन पाकर उसकी बराबरी कर सकता है अनंत ऐश्वर्य, अनंत माधुर्य, अनंत सौंदर्य अपने में निखार सकता है भगवान नारायन ने ब्रहमा जी से कहा कि जब यह संसार नहीं था तब भी मैं था और अब जब यह संसार है तब भी मैं हूँ यह मेरी माया का चमतकार है, यह माया की जादुग्री है, भगवान की माया शक्ति असली भगवान को छुपा देती है और नकली संसार को दिखा देती है श्री कृष्ण की यह बातें समच नहीं पाते, जिनकी बुद्धी का विकास नहीं हुआ है, उन्हें तो श्री कृष्ण सामान्य मनुष्य जैसे ही दिखेगें, क्योंकि इंद्रियों से जो दिखता है, वहीं उन्हें सच्चा लगता है कृष्ण का जीवन दुखों की लंबी कहानी है अगर आप भी अपने जीवन में किसी भी समस्या को लेकर परिशान हैं, तो आप कृष्ण की जन्म से लेकर और जवानी तक की हर समस्या को बहुत ध्यान से सुनें और समझें, कि अगर भगवान को समस्या आ सकती हैं, फिर हम जैसे इंसानों की क्या आउकात है? उनके दुखों के आगे तुम्हारा दुख कुछ भी नहीं, जन्म कारावास में हुआ, कुटुम्भी विरोधी निकले, मगर उन्होंने अपने को दीन हीन कभी नहीं समझा, श्री कृष्ण हर अवस्था में मुस्कुराते रहते हैं, जीवन की तमाम परेशानियों के बीच रहकर भी चित्त की सम्ता, मधूर्ता बनाए रखना, हमारा भी लक्ष्य होना चाहिए, कृष्ण का अर्थ है, जो सब को आकरशित करे, मित्र को भी, शत्रु को भी, ऐसा ही जीवन तुम्हारा भी होना चाहिए, वास्तव में तुम श्री कृष्ण से कम नहीं, तुम बुद्ध से महावीर से किसी से कम नहीं है, मगर शरीर को अपना मान बैठे हो, जगत को सच्चा मान लिया, तभी से दुर्भाग्य का आरंभ हो गया, संसार की ओर आकर्षित हो रहे, आपके मन को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए जो अवतार हुआ है, उसी का नाम कृष्ण है, श्री कृष्ण भगवान सिर्फ छे दिन के ही हुए थे, जब उनको जान से मारने के लिए कंस मामा ने पूतना को जहर पिलाने के लिए भेजा था, अगासुर्प, बकासुर्प, धेनुकासुर्प, सक्ता, आदी अनेक महाराक्षशों को भेजा, मगर सभी बालक कृष्ण जी के हाथों मारे गए, जो मनुष्य भगवान श्री कृष्ण जी का निश्थावान भगत है, नित्य गीता पढ़ता है, भजन करता है, उसके उपर किसी भी प्रकार का मारण, मंत्र या तोटका या मुठ काम नहीं करती, उस मनुष्य का कोई भी कुछ बिगाड नहीं सकता, बलकि अशुब करवाने वाले का ही अशुब होता है, मंत्रों के विप्रीत प्रभाव से करवाने वाले का ही नुकसान हो जाएगा, श्री कृष्ण का नाम जबते रहने से, यमराज भी उसका कुछ नहीं विगाड सकता, श्री कृष्ण शर्णमम, इस मंत्र का जो जाब करता है, उसके सब रोगों का शमन वपापों का नाश हो जाता है, दी सिध्धी उसके घर में स्थिर रहती है, यह श्री हरी का प्रिय बन जाता है, श्री कृष्णह शर्णमम एक महामंत्र है जो इस मंत्र को जबता है उसको जीवन में सब कुछ मिल जाता है गीता के पांच प्रसिद्ध श्लोक बताते हैं अजोपी सन्नव्यात्मा और अविनाशी होते हुए भी तथा संपोण प्राणियों का इश्वर होते हुए भी अपनी प्रकृती अधिन करके अपनी योगमाया से प्रकट होता हूँ यदा यदा की धर्मस्यत लानिर्भवती भारत अभ्युत्यान मधम्रस्यत अदात मानम स्रिजा में हैं हे भरक्वंशी अर्जुन जब जब धर्म की हानी और अधर्म की व्रिध्धी होती है तब तब ही मैं अपने आपको साकार रूप से प्रकट करता हूँ परित्रानाय साधोना विनाशाय चदुश्कृता धर्मसन स्थाप नार्याय समयामी युगे युगे साधो भक्तों की रक्षा करने को लिए पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की भली भाती स्थापना करने के लिए मैं युग-युग में प्रकट हुआ करता हूँ जन्म कर्म चमे दिव्यमेवं यो वेत्ती तत्वत है त्यक्त्वा देह पुनर्जन्म नैती मामेती सोर्जुन हे अर्जुन मेरे जन्म और कर्म दिव्य है इस प्रकार मेरे जन्म और कर्म को जो मनुष्य तत्व से जान लेता अर्थात द्रिडता पूर्वक मान लेता है वह शरीर का त्याग करके पुनरजन्म को प्राप्त नहीं होता प्रक्युक मुझे प्राप्त होता है वीतराग भय क्रोधा मनमया मामुपाश्रिता है भवो ज्यानत्सा उता मदभाव मात्ता राग, भय और क्रोध से सर्वता रहे, मेरे में ही तल्लीन, मेरे ही आश्रित तथा ज्ञानरूप तब से पवित्र हुए बहुत से भक्त, मेरे भावस्वरूप को प्राप्थ हो चुके हैं। गीता हमारे धर्न ग्रंथों का एक अत्यंत तेजस्वी और निर्मल ही रा है। शास्त्रों का अवलोकन और महापुरुशों के वचनों का श्रबन करके मैं इस निर्नय पर पहुँचा हूँ कि संसार में गीता के समान कल्यान करने के लिए कोई और उपयोगी ग्रंथ नहीं है गीता में घ्यान योग, ध्यान योग, कर्म योग, भक्ति योग आदि जितने भी साधन बतलाए गए हैं। उनमें से कोई भी साधन अपने श्रद्धा और योग्यता के अनुसार करते रहने से मनुश्य का कल्यान हो सकता है। गीता उपनिष्दों का अभी उपनिषद जीवन के विकास कल्यान के लिए प्रत्येक इंसान को प्रतिदिन गीता के एक अध्याई का पाथ जरूर करना चाहिए इसलिए अनुभव पुरुशों ने कहा कि गीता धर्म ज्ञान का एक कोश है भगवत गीता एक असाधारण ग्रंथ है जिसके प्रत्येक धर्म का मनुष्य आदर के साथ पढ़ सकता है इसमें अपने धर्म के तत्व देख सकता है यह तो संसार का एक अनमोल रतन है इसके एक अध्याय में कितने रतन भरे पड़े हैं इसके पद-पद और अक्षर-अक्षर से अमरित की धारा बहती है गीता एक ऐसा ग्रंथ है जो मानव की उल्जन को सुलजाने की प्रचन शक्ती रखता है दुखियों का आधार है सोते को जगाने वाली एक जोत है इसलिए जिसने भी गीता का अध्ययन किया उसका बेड़ा पार हुआ है इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं है तो प्रिय दर्शकों उम्मित करता हूँ की आपको विडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे आपके एक लाइक से ही हमें प्रेना मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं धन्यवाद